किसान साथियों नमस्कार, आप सबका हार्दिक स्वागत है Amazing Kisan के यूट्यूब चैनल में। मैंने इस अनार के पौधे पर और जो बाकी मेरे पौधे हैं उन पर मैंने आपको दो से तीन रील दिखाई थी और एक छोटी सी वीडियो भी दिखाई थी। आप इस समय देखेंगे कि इस पर भर भर कर अनार आए हुए हैं और गुच्छों में है। ये देखिए, वहाँ पर देखिए, ये देखिए कितने अनार हैं। ये आप लाइव देखिए, ये मेरा पेड़ है, आपको लग गया होगा। इसकी बराबर में पीछे देखोगे तो मेरा अंजीर का पेड़ है और बराबर में साइड में देखोगे तो मेरे ये एक साल के बांस के पेड़ हैं। ये सब मैं इसलिए बता रहा हूं कि आपको लगे कि मैं अपने ही खेत में हूं और इस छोटे से पेड़ को मैंने किस प्रकार बड़ा किया है। अनार की उत्तर भारत में व्यावसायिक खेती सफल नहीं है, लेकिन आप अगर अपना ऑर्चर्ड बना रहे हैं, फार्म हाउस बना रहे हैं, तो वहाँ पर कुछ पौधे आप अवश्य लगा सकते हैं और अपने घर के खाने के लिए बहुत अच्छे अनार कर सकते हैं। मैंने किया है। इसमें कटिंग सबसे पहले एक बहुत मुख्य कार्य है। कटिंग कैसे करते हैं ये भी मैंने एक वीडियो में बताया हुआ है, आप उस वीडियो को देख सकते हैं। उसके बाद आता है कि जब इसमें फ्लावर आता है, यानी फूल आते हैं, उन फूल की पहचान भी मैंने बताई थी कि कौन सा मेल होता है कौन सा फीमेल होता है। आप देखेंगे ये नीचे जितने भी गिरे हुए हैं ये मेल फ्लावर हैं। ये देखिए, मैंने बताया था कि जितने भी मेल फ्लावर होते हैं, ये जो पंखुड़ी होती है इसके पास तक इसका फूल होता है और ये बहुत छोटा होता है, ये इसकी पहचान है। जो फीमेल फ्लावर है वो देखिए थोड़ा लंबा होता है और इसमें जो फूल का भाग होता है, जो फल वाला होता है, ये पिछले वाला हिस्सा होता है और जो अगला होता है वो इसमें फूल बनता है। आप इसे ध्यान से देख लीजिए। यहाँ पर ये जो है ना, ये फीमेल है, अंदर की तरफ है, पीछे से ये गोल है। और मैं एक दूसरा दिखाता हूँ आपको कि अब इसमें कम रह गए, यहाँ पर देख लीजिए इसको, ये वाला देखिए, ये जो बीच में है, अगर इसे ध्यान से देखेंगे ये मेल है और जो अंदर की तरफ है ये देखिए, यहाँ से अंदर उंगली ले जानी पड़ेगी, ये फीमेल है, लेकिन इसमें बाहर ही लग जाता है, जहाँ तक पंखुड़ी है वहीं तक फ्लावर है। ये मेल है जिस पर फूल नहीं आएगा। एक ही पौधे पर मेल और फीमेल होते हैं और मधुमक्खी भी अभी आपने देखी होगी कि वो परागण का काम करती है, यानी पॉलिनेशन का काम करता है।
आज मुझे इतनी खुशी हो रही है कि जैसे आप एक बच्चा होता है, आपके एक बच्चा होगा, आप उसे लालन पालन करेंगे और जब बड़ा होकर वो कुछ कार्य करने लगेगा, कितनी आपको खुशी मिलती होगी। उसी प्रकार आज ये अनार देखकर मुझे कितनी खुशी मिल रही है। ये एक छोटी सी डाली देखिए और कितने अनार हैं। इसमें मैंने क्या कार्य करे हैं वो आज मैं आपको बताऊंगा। किसान साथियों, ये जो आ, फसल है इस समय अनार की, इसे हम बोलते हैं अंबियाबहार के अनार, ताकि ये हमें जून जुलाई में मिलेंगे। अब जून जुलाई में मिलेंगे तो इसके फ्लावर आपके मार्च से शुरू होते हैं। जब मार्च से शुरू होंगे तो फरवरी में आपको इसकी कटिंग करनी होगी। थोड़ा इसके पास में यहाँ पर खुदाई कर यहाँ पर आपको खाद लगाना होगा। खाद कितना होगा? सामान्यतः जैसे हम अमरूद में करते हैं, एक साल के पौधे में 10 किलो अच्छा सड़ा हुआ गोबर का खाद, दो साल के पौधे में 20 किलो, 20 किलो बहुत होता है अनार के लिए। जब बड़ा हो जाएगा पौधा पाँच साल का, 30 किलो तक आप जा सकते हैं। उसके साथ मैंने एक ये कंपलसरी कर दिया है कि ये डालना ही डालना है। खाद में थोड़ा माइकोराइजा मिलाइए, उसके साथ में सागारिका और ह्यूमिक एसिड। जो सागारिका है वो दाने वाली होनी चाहिए और प्रत्येक वर्ष के लिए आप 50 ग्राम कर दीजिए। उसके साथ में ह्यूमिक एसिड प्रत्येक वर्ष के लिए आप 5 ग्राम भी बहुत है। दो साल के लिए 10 ग्राम कर लिए, तीन साल के लिए 30 ग्राम कर लीजिए, लगभग इतना करिए। एक पाउडर की फॉर्म में आता है और मैं बताऊंगा कि मैं इफ्को का यूज करता हूँ। ये सब मिलाकर आप इसमें डालिए। अगर इसमें आप कोई माइक्रो न्यूट्रिएंट भी डाल देंगे तो भी चलेगा, लेकिन ये जो सागारिका वगैरह है इसमें थोड़ी मात्रा में माइक्रो न्यूट्रिएंट होते हैं, उस समय इसे यही आवश्यकता होती है। थोड़ा चार इंच नीचे दबाएं, फिर कवर कर दें और इसमें पानी चला दें, तो आप देखेंगे कि इसमें फ्लावर शुरू हो जाएंगे। मार्च के एंड तक आते आते फ्लावर शुरू हो जाएंगे। जब फ्लावर आवेंगे तो आपको एक ध्यान रखना है, हल्का पानी देना है और नमी बनानी है, बहुत सूखा नहीं रखना है। अगर पानी अधिक आ गया तो आपके फ्लावर सारे ड्रॉप हो जाएंगे। ये जो मैं कार्य बता रहा हूँ ये उत्तर भारत के लिए बता रहा हूँ, ज़रूरी नहीं है कि यह राजस्थान मध्य प्रदेश में वहाँ की कंडीशंस, वातावरण, ज़मीन सब चीज़ अलग होती है।
इसके बाद क्या करना है आपको, जैसे ही फ्लावर आवेंगे आपको एक स्प्रे करना है उसमें। वो स्प्रे होगा एन पी के जीरो बावन चौंतीस, पाँच ग्राम प्रति लीटर। उसके साथ में आपको मिलाना है बोरोन एक ग्राम प्रति लीटर। इन दोनों को मिलाकर उस पर स्प्रे कीजिए, ये आपको फूल को रोकने में बहुत मदद करेंगे और जो फूल होंगे वो पूरी तरह खिलेंगे, आपको फल अधिक से अधिक मिलेंगे। स्प्रे हमेशा शाम को करना है जब धूप ढलने वाली हो। आपके पास बहुत बड़ा बगीचा नहीं है, आप अपने ऑर्चर्ड में कर रहे हैं या घर पर कर रहे हैं, ये ध्यान रखना है। दूसरा ध्यान ये रखना है कि तने को पानी नहीं लगना चाहिए, कम से कम उससे छः इंच दूर रहना चाहिए पानी जब भी लगाए आप। इसके बाद क्या होगा, आपके जैसा मैंने दिखाया था धीरे धीरे फूल खिलने शुरू हो जाएंगे। जब फूल खिलने शुरू होंगे तो आपको लगेंगे कि हाँ भाई ये अनार सेट होने शुरू। तो जो माइक्रोन्यूट्रेंट है वो कहाँ डालना है और कितनी मात्रा में डालना है ये ध्यान से सुन लीजिए। माइक्रोन्यूट्रेंट तने के यहाँ छः इंच यहाँ से कर लीजिए, लगभग यहाँ पर इतने हिस्से में आपको डालना है। ये तीन साल का पौधा है, इसमें हमने सौ ग्राम यहाँ पर डाला था। आप देखिए ये मिट्टी हुई हुई है यहाँ पर ऐसे इतनी, यहाँ डालकर आप इसमें पानी दे दीजिए या पानी में घोलकर दो लीटर पानी में या तीन लीटर पानी में सौ ग्राम घोलिए और यहाँ पर दे दीजिए। किसान साथियों, आप देखेंगे कि आपके फल कितने और आप खूब फल भर भर कर खाएंगे। ये थी तीन बातें जो मैंने आपको बताई हैं। पहली बात कटिंग की, कटिंग ठीक प्रकार से करनी है जैसा मैंने वीडियो में बताया था। दूसरी बात, जब खाद लगाना है कहाँ लगाना है उसका ध्यान रखना है, पानी कितना देना है उसका ध्यान रखना है, और साथ में जब फ्लावर आएंगे क्या स्प्रे करना है। तीसरी बात जो बहुत इंपॉर्टेंट है, इस समय कुछ लोग कहते हैं फल फट रहे हैं, फल गिर रहे हैं, वो माइक्रोन्यूट्रेंट की कमी होती है। जब छोटे-छोटे हों माइक्रोन्यूट्रेंट लगाइए और आपका पौधा इस प्रकार भर जाएगा फूलों से। हाँ, एक बार फिर मैं एक वीडियो में विस्तृत रूप से कटिंग की जानकारी दूंगा कि किस प्रकार कटिंग करनी है। तो आप इस प्रकार ये कार्य करिए और ये जो है ना आपका जो पौधा है अनार से भर जाएगा।
हमारे पास बहुत सारे फ़ोन आए हैं कि जी ये अनार का पौधा चाहिए, अंजीर का पौधा चाहिए। पौधा बहुत महंगा नहीं है मेरे पास में, क्योंकि हम खुद बनाते हैं। पौधा मेरे पास सौ रुपये का है, ये बहुत बड़ी कॉस्ट नहीं है अगर आप यहाँ से लेते हैं। जो कॉस्ट बताई जाती है, किसी को नागपुर में भेजना है, किसी को राजस्थान में भेजना है, किसी को हरियाणा में भेजना है, उसकी पैकिंग होती है, फिर उसकी कुरियर चार्जेज होते हैं। एक पौधा ट्रेन से नहीं जाता था, कॉस्ट बाकी सारी जितनी भी है वो उसकी होती है। अगर आप कभी हरिद्वार आएँ, देहरादून आएँ या मेरे इस फार्म के आसपास आएँ, तो एक बार 10 मिनट के लिए Amazing Kisan फार्म पर अवश्य आइए। एक कप चाय के साथ में आपको जो जानकारी चाहिए वो बिल्कुल फ्री मिलेगी। आपका यहाँ पर भरपूर स्वागत होगा। ये आपका फार्म है, लेकिन मैं पौधा अगर यहाँ से ख़रीदेंगे तो मैंने रेट बता दिया है आपको। अगर यहाँ से नहीं खरीदे, मंगाना चाहते हैं तो उसमें मुझे कुछ नहीं मिलने वाला। वो सारा पैकिंग का खर्चा है, कुरियर का खर्चा है, वो सब उसमें जाता है। इसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। आज मैं आपको एक बात और बताना चाहता हूँ, मैं किसी प्रोजेक्ट में थोड़ा बिजी हूँ, बहुत ज़्यादा, मैं बहुत फ़ोन कॉल नहीं ले सकता हूँ। तो जितनी भी आपकी परचेजिंग की या पौधों की रिक्वायरमेंट है, और आम में तो बहुत ही महारत हासिल कर ली है उसने। मेरा बेटा है विवेक त्यागी, उसका नंबर आप नोट कर लीजिए, double nine one zero double three six one three nine. आप उससे बात करिए, अगर बुकिंग कराना चाहते हैं या पौधे प्राप्त करना चाहते हैं तो इस नंबर पर संपर्क करिए और आगे वही इन चीज़ों को आपको देगा। मेरे साथ पिछले तीन साल से लगा हुआ है, वो बहुत मेहनत की है और काफ़ी कुछ सीखा है, इसलिए मैंने यह कार्य अब उसको दे दिया है। मैं एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट कर रहा हूँ, जैसे आपने देखा होगा कंपोस्टिंग का मैंने बताया था, वो सब चीज़ें मैं आने वाली वीडियो में जो मैंने प्रैक्टिकल किए हैं, उसके जो रिजल्ट आए हैं, परिणाम आए हैं, आपके साथ में साझा करूंगा। इसी के साथ मैं विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे।